नमस्कार, मैं हूं श्वेता सिंह और आप देख रहे हैं आज तक। आज का दिन ऐतिहासिक और उस दिन को जीने के लिए एक बार फिर उस ऐतिहासिक पल को जिसने संभव भी बनाया है अपने प्रयासों से, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath इस समय हमारे साथ हैं। बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी।
बहुत शुभकामनाएं योगी जी आपको भी, क्योंकि जब आपने उत्तर प्रदेश को संभाला उस दिन से आप ayodhya बार-बार आप आने लगे, आपके दौरे बढ़ने लगे, लोगों ने बहुत सारे सवाल भी किए, कई कटाक्ष भी होते थे आपके ऊपर कि आप राम जी की प्रतिमा सरयू घाट पे बनाने वाले हैं, लेकिन ram mandir कब बनेगा। आज आपको लग रहा है कि वो सारी चीजें अब दूर हुई, अब आगे सिर्फ ram mandir का निर्माण।
देखिए, इस कार्य का श्रेय, आज की तिथि का श्रेय प्रधानमंत्री मोदी जी को जाता है, जिनके प्रयास से भारत के लोकतांत्रिक इतिहास में 500 वर्षों से चले आ रहे एक विवाद का शांतिपूर्ण, लोकतांत्रिक और संविधान सम्मत समाधान निकला और 500 वर्षों से चल रहे संघर्ष को उन्होंने शांति के प्रतीक के रूप में राष्ट्रीय एकात्मता का प्रतीक बना दिया। हम सब आभारी हैं प्रधानमंत्री मोदी जी के। दूसरा, एक लंबे संघर्ष के लिए जिन पूज्य संतों ने, धर्माचार्यों ने, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के भक्तों ने अपना त्याग और बलिदान दिया था, इसमें बहुत सारी पीढ़ियां तो ऐसी हैं जो आज की तिथि को देखे बगैर ही इस धराधाम को छोड़ के चली गईं। लेकिन मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि इन सब की आत्मा को भी भारी संतोष का अनुभव हो रहा होगा। और मेरे लिए तो एक गौरव का क्षण है कि मेरी तीन पीढ़ियां, मेरे दादा गुरु महंत दिग्विजयनाथ जी महाराज, मेरे पूज्य गुरुदेव पूज्य महंत अवैद्यनाथ जी महाराज, इस संघर्ष से 1934 से लगातार जुड़े रहे और राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ समिति का नेतृत्व मेरे गुरुजी ने अपने जीवन के अंतिम कालखंड तक किया है। और एक ही सपना वो देखते पूछते थे, जब भी उनसे कोई पूछता था कि क्या सपना है, क्या चाहते हैं, उन्होंने कहा एक साधु संत क्या चाहेगा, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त हो जाए। परमहंस रामचंद्र दास जी महाराज, ayodhya में पूज्य परमहंस जी महाराज, शंकराचार्य पूज्य स्वामी शांतानंद जी महाराज, वीतराग स्वामी स्वामी वामदेव जी महाराज, देवराहा बाबा, इस प्रकार से अनेक अनगिनत संतों की परंपरा है। यहाँ पे बाबा अभिराम दास जी थे। एक लंबी परंपरा है जिन लोगों ने अपना पूरा जीवन राम जन्मभूमि के लिए और इस अभियान के लिए समर्पित किया। ऐसे राम भक्तों की करोड़ों कोटि कोटि राम भक्तों की भावनाएं थी 500 वर्षों से इस बहुप्रतीक्षित तिथि के लिए। और आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी स्वयं ayodhya धाम में पधारे, मैं उनका आभार व्यक्त करता हूं। और उन्होंने मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के प्रति, भारत के प्रति, भारतीयता के प्रति और संघर्ष, 500 वर्षों के संघर्ष को कैसे राष्ट्रीय एकात्मता के रूप में बदल करके भारत की ताकत के रूप में आगे बढ़ाया जा सकता है, आज उस रूप में अपना मार्गदर्शन भी दिया है।
योगी जी, आप सबके चेहरों पर एक आयोजन का सिर्फ भाव नहीं था, बल्कि काफी भावनात्मक लम्हा लग रहा था वो।
देखिए, हमारे लिए, मैंने आपको पहले ही बताया ना कि मेरे लिए तो ये अत्यंत भावुक क्षण था, गौरव का क्षण भी था, उत्साह और उमंग का क्षण भी था। उत्साह और उमंग का क्षण इस बात को लेकर के कि उत्तर प्रदेश सरकार बाहर की सुरक्षा की व्यवस्था और अन्य व्यवस्था, सारी व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी उत्तर प्रदेश सरकार के पास है और पिछले तीन वर्षों से मैंने उस कार्य को बहुत नज़दीक से महसूस किया है। उस नाते मुझे पार्टी ने और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो दायित्व दिया, उस दायित्व के नाते मैं इस कार्य को यहाँ पर करने में आज अपने को स्वयं सौभाग्यशाली मानता हूँ। मेरे लिए सौभाग्यशाली इसलिए भी कि मेरे गुरु परंपरा ने ये संकल्प आज से दशकों पूर्व देखा था और आज वो साकार हो रहा है, वो साकार हुआ है। तो उस साकार होते हुए उन दिव्य आत्माओं ने जो इस धराधाम को छोड़ के चली गई, स्वाभाविक रूप से उनकी आत्मा को भी असीम आनंद की अनुभूति हो रही होगी, असीम शांति मिल रही होगी। तो मेरे लिए इससे बड़े गौरव की बात क्या हो सकती है, क्योंकि इन सभी पूज्य संतों का बहुत सानिध्य मुझे प्राप्त रहा है और आज उस क्षण को हम लोगों ने महसूस किया है। मंच पर जितने भी महानुभाव थे, ये सभी राम जन्मभूमि के साथ आत्मीय रूप से जुड़े रहे हैं, बहुत मजबूती, मजबूत संघर्ष के साथ जुड़े रहे हैं और आज उसका परिणति हम सबके सामने है। स्वाभाविक रूप से हमारे लिए आज का दिन गौरव का दिन भी है, हमारे लिए उमंग और उत्साह का दिन भी है और भावनात्मक रूप से भी अपने पूर्वजों के साथ, राम भक्तों के साथ जुड़ने का दिन भी है।
प्रियंका गांधी ने कहा कि ये राम सबके हैं, राम किसी एक के नहीं हो सकते हैं। आपकी दूसरी जो पार्टियां हैं, विरोधी पार्टियां हैं, उन सबको ये था कि आप लोगों ने बाकियों को निमंत्रण क्यों नहीं दिया, क्यों ऐसा रखा कि सिर्फ अपने अपने जो जो आपके लिए सही है उन्हीं को बुला रहे हैं, बाकी जो आना चाहते हैं वो आ नहीं सकते।
देखिए, राम सबके हैं, ये बात तो हम बहुत पहले से कहते रहे हैं। ये सद्बुद्धि तब भी आनी चाहिए थी जब यहाँ पर कुछ लोगों के पूर्वजों ने रामलला की मूर्तियों को हटाने की कुछ से चेष्टा की थी। आखिर कौन लोग थे वो, किसके पूर्वज थे जो ayodhya में रामलला का मंदिर नहीं चाहते थे? कौन लोग थे जो गर्भगृह में जहां आज शिलान्यास हुआ है उन्नीस सौ नवासी में, वहां शिलान्यास न करके वहां से 200 मीटर दूर कह रहे थे कि वहां शिलान्यास हम करेंगे, लेकिन वहां पे कुछ नहीं होना है, विवादित ढांचे में कुछ नहीं करना है। हम चाहते थे सभी लोगों को बुलाना और हम जानते थे कि ayodhya में भगवान राम के भव्य मंदिर निर्माण का जो कार्यक्रम होगा, यद्यपि आयोजक श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास ही है, लेकिन बाहर की व्यवस्था की दृष्टि से हम उसमें उनको सहयोग कर सकते थे। कोविड 19 के प्रोटोकॉल के नाते सीमित संख्या में लोगों को बुलाना, आप अनुमान लगा सकते हैं कि देश के सभी मत संप्रदाय से जुड़े हुए सभी पूज्य धर्माचार्य इस कार्यक्रम में सहभागी बनना चाहते थे। सीमित संख्या में लगभग 200 के आसपास अतिथि इस पूरे कार्यक्रम में सहभागी बन पाए। हमारा विचार परिवार है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, विश्व हिंदू परिषद है, भारतीय जनता पार्टी का भी कोई पदाधिकारी इसमें नहीं आया। ये केवल कांग्रेस या सपा या बसपा या किसी का नहीं, बीजेपी का कोई पदाधिकारी यहाँ इस कार्यक्रम में सहभागी नहीं था। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी इस कार्यक्रम में आ सकते थे, प्रदेश अध्यक्ष भी कार्यक्रम में आ सकते थे, कोई इस कार्यक्रम में सहभागी नहीं। सीमित संख्या में अतिथियों को बुला करके एक शुभ कार्यक्रम का शुभारंभ कर देना, उस कार्यक्रम को आगे बढ़ा देना, इस दृष्टि से हम लोग इस कार्यक्रम को रखे, क्योंकि कोविड 19 के प्रोटोकॉल को भी सख्ती से लागू करना था, लेकिन एक बहुप्रतीक्षित कार्यक्रम को भी अब बिना विलंब किए आगे बढ़ाना था। इस दृष्टि से यह कार्यक्रम हम लोगों ने इस रूप में किया। कार्यक्रम का लाइव प्रसारण था और मेरा ये मानना है राम सबके हैं, सभी लोगों को राम के काज में सहयोग भी करना चाहिए, सहभागी भी बनना चाहिए, लेकिन राम के नाम पर समाज को बांटने की कुछ सी चेष्टा नहीं करनी चाहिए।
वो तो कहते हैं कि आप लोग करते हैं।
नहीं, हमने तो कुछ नहीं किया, हमने तो सबको जोड़ा है। हमारे यहाँ तो हमने कौन सा ऐसा समुदाय है, मत और संप्रदाय है जिसको इस कार्यक्रम के लिए बहुत आवश्यक था, उनको यहाँ ट्रस्ट ने आमंत्रित भी किया, वे आए भी हैं, इस कार्यक्रम में सहभागी बन रहे हैं। लेकिन हमने राम के नाम पे राजनीति नहीं की। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के लिए जो कुछ हो सकता था उस कार्यक्रम के साथ, जिस निष्ठा के साथ उन्नीस सौ चौरासी में जुड़े थे, उसी निष्ठा के साथ 2020 में भी जुड़े हुए हैं। लेकिन उन लोगों को सोचना चाहिए कि आखिर उन्नीस सौ उनचास में इनकी भावनाएं क्या थी, उन्नीस सौ चौरासी में क्या थी, उन्नीस सौ नब्बे में क्या थी, उन्नीस सौ नवासी में क्या थी, उन्नीस सौ बानवे में क्या थी, उसके बाद क्या थी। और उसके बाद भी समय समय पर कभी कोई सुप्रीम कोर्ट में जाता था, कहता था इस न्याय इस, इसका समाधान नहीं होना चाहिए। ये सब चीज़ें भी लोगों के इन वास्तविकताओं को भी देखना चाहिए कि लोग बोलते कुछ और हैं, इनके अंतःकरण में कुछ और होता है। हम लोगों ने जो कहा उसके अनुसार किया। हमने जिस रूप में राम को देखा है उसी के अनुरूप राम के अनुसार हम लोग अपना जीवन भी जिए हैं।
बहुत सारे लोग जो दर्शन करना चाहते थे, अभी तक चूंकि विवादित स्थल होने के नाते बड़ी दिक्कतें होती थी वहां तक आने में, लोग कब तक समझ सकते हैं? एक तो मंदिर निर्माण तक की बात है और दूसरा रामलला के दर्शन की बात है। लोग कब तक समझ सकते हैं कि अपने परम आराध्य को वो आकर आराम से देख सकें?
देखिए, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के मंदिर में इस समय रामलला विराजमान जहाँ पर हैं, अस्थाई मंदिर में शास्त्र सम्मत तरीके से चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से भगवान राम विराजमान हैं और वहाँ पर उनके दर्शन करने की एक व्यवस्था दी गई है। सुरक्षा की पुख्ता व्यवस्था है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ जो क्षेत्र ट्रस्ट है वह वहाँ की व्यवस्था व्यवस्थित रूप से संचालित कर रहा है। अब कोई भी उसमें समस्या नहीं रही है। लेकिन मुझे लगता है कि मंदिर निर्माण में, भव्य मंदिर निर्माण का कार्य अब आज से प्रारंभ हो चुका है। मंदिर निर्माण में जो भी समय लगेगा, इसके बाद भगवान राम अपने भव्य मंदिर में विराजेंगे। अभी तो टाट से भगवान राम को एक अस्थायी मंदिर में विराजमान किया गया है। इसके बाद ये कार्यक्रम आगे बढ़ेगा और भगवान राम भव्य मंदिर का निर्माण बनने के बाद वहाँ पे उनकी स्थापना का कार्यक्रम भी उसी रूप में संपन्न होगा।
आपने कहा किसी पार्टी विशेष के व्यक्ति को नहीं, बीजेपी के व्यक्ति को भी नहीं बुलाया गया यहाँ पर, लेकिन लोगों ने सवाल उठाया कि क्या प्रधानमंत्री जैसा पद एक ऐसा होता है कि वो भूमि पूजन के लिए जाएं? लोगों ने आरोप लगाया कि ये सांप्रदायिक है।
देखिए, जो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम को सांप्रदायिक दृष्टि से देखना चाहते हैं, भारत भारत के सांस्कृतिक मूल्यों और मानबिंदुओं को सांस्कृतिक दृष्टि से देखना चाहते हैं, अगर उनकी ये संकीर्ण दृष्टि नहीं होती तो संभवतः आज़ादी के तत्काल बाद पहले पाँच वर्षों के दौरान ही सोमनाथ मंदिर की तर्ज पर ayodhya में श्री राम जन्मभूमि से संबंधित विवाद का पटाक्षेप हो चुका होता। उनकी उस संकीर्ण दृष्टिकोण ने ही जिसने छद्म धर्म, धर्मनिरपेक्षता के नाम पर हिंदू विरोध करना अपना जन्मसिद्ध अधिकार समझ लिया था, से राम जन्मभूमि का संघर्ष उसकी प्रतिक्रिया थी। और मुझे लगता है इस संघर्ष ने न केवल इस देश को छद्म धर्मनिरपेक्षता के चंगुल से मुक्त कराने में सफलता प्राप्त की, अपितु इस देश की वास्तविक परंपरा और सांस्कृतिक विरासत के प्रति सम्मान का भाव व्यक्त करें, इसका एहसास भी हम सबको कराया है। और मुझे लगता है सभी लोगों की आंखें खुली हैं। आज जो लोग कल तक राम को सांप्रदायिक कहते थे, यही लोग चुनाव के समय जगह जगह मंदिरों में जाकर के रामलला का दर्शन करने या अन्य देव मंदिरों में जाकर के दर्शन करके वहाँ पर जनता को अब दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि नहीं, हम हिंदू विरोधी नहीं हैं। लेकिन इनकी वास्तविकता क्या थी? आज़ादी के बाद से लगातार इनके इन कृत्यों को देश और दुनिया देखती रही है।
सालों तक ayodhya जी आने से भी बहुत लोग डरते रहे, कम से कम सियासतदान जो हैं।
अब कोई भी नहीं आता था। मुझे लगता है कि 20-22 वर्षों के बाद तो मैं उत्तर प्रदेश का पहला मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री ayodhya नहीं आता था। लेकिन मैं ayodhya, मुझे लगता है कि साल में 4-5 बार मैं अवश्य आता था, अलग-अलग आयोजन के बहाने। लेकिन ayodhya के विकास और ayodhya के बारे में कुछ सोचने की, हमसे आने के पहले ayodhya में 2 घंटे बिजली मिलती थी, आज 24 घंटे बिजली मिल रही है। ayodhya में लटकते हुए तार, झूलते हुए तार, पतली संकरी सड़कें, यहाँ पर किसी प्रकार की कोई सुविधा नहीं। आज तो हर प्रकार की हमने यहाँ की आस्था का भी सम्मान किया और यहाँ के विकास को आगे बढ़ाने का काम किया। यदि छः साल पहले प्रधानमंत्री मोदी जी ने रामायण सर्किट के माध्यम से इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाया था, वही कार्यक्रम हमारा आगे भी चल रहा है।
मतलब ayodhya जो एक समय में महान राजाओं की भूमि, आध्यात्मिक भूमि, लोगों ने अपनी राजधानियों को विश्व में ayodhya जैसा श्रेष्ठतम नगरी जैसा बनाया आपने। जो नगर निगम बराबर रह गई थी यहाँ पर, आपने पहले फैजाबाद हटाकर ayodhya किया। अब समझें कि नाम के साथ नियति भी बदलेगी।
देखिए, नाम के साथ काम भी बदला है। पहले ayodhya एक नगर पालिका थी, हमने उसको नाम उसको नगर निगम बनाया, ayodhya को नगर निगम बनाया। फिर जनपद का नाम ayodhya किया, फिर कमिश्नरी का नाम ayodhya किया। ayodhya में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के 14 वर्षों के वनवास के बाद ayodhya आगमन की स्मृति में जिस दीपावली उत्सव को मनाया जाना चाहिए था, उस दीपोत्सव को भव्य रूप से यहाँ पर आगे बढ़ाया और इसको प्रांतीकरण करके भव्य तरीके से दीपावली के आयोजन को हम लोगों ने आगे बढ़ाया। इसके साथ ही विकास की परियोजनाओं को आगे बढ़ा बढ़ा करके लोगों को ayodhya के वास्तविक विकास का एक खाका उनके सामने प्रस्तुत किया। आदरणीय प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा थी, हमें सफलता मिली और निरंतर हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं।
आप लगातार यहाँ पर आकर देखते भी रहते थे, आपने खुद ग्राउंड पर आकर देखा कि कैसी तैयारियां चल रही हैं, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। आज प्रधानमंत्री भी उतने ही संतुष्ट दिखे आपसे, Ram Rajya की भी बात उन्होंने की है।
देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री जी का ही मार्गदर्शन ayodhya के विकास के लिए, यहाँ की पर्यटन की संभावनाओं को आगे बढ़ाने के लिए प्रयागराज कुंभ का आयोजन रहा हो या जो भी कर कुछ हम कर पा रहे हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी की प्रेरणा है और उन्हीं के मार्गदर्शन में इन कार्यक्रमों को हम आगे बढ़ा रहे हैं।
आपने कहा कि बहुत सालों का संघर्ष, सालों का विवाद कुछ और जगहों को लेकर होता है और कई लोग इस बात को लेकर आशंकित भी होते हैं कहीं अब वो मांग न शुरू हो जाए।
देखिए, हमें जन भावनाओं का सम्मान करना होगा, भावनाएं कोई भी हो उनका सम्मान तो करना होगा। और लोकतांत्रिक मूल्यों की बात केवल भाषणों से नहीं, वास्तविक रूप में भी हमें जन भावनाओं का सम्मान करना पड़ेगा, चाहे वह विकास के मुद्दे पर हो, चाहे वह उनकी अंतःकरण की आस्था से जुड़े हुए प्रश्न हो, इन सब का सम्मान करना पड़ेगा।
योगी जी, इसके साथ साथ दूसरी चुनौती जिसकी आप लड़ाई कर कर रहे हैं, जिससे लड़ाई लड़ रहे हैं, वो है कोरोना। रोजाना आपकी मीटिंग्स दिखती हैं, आप अस्पतालों का भी दौरा करते रहते हैं। उस हिसाब से कैसे आपने बनाया संतुलन कि आप लोग तो यहाँ तक आरोप लगा रहे हैं कि ram mandir बनने से कोई अनएम्प्लॉयमेंट नहीं चला जाएगा, कोई कोरोना की लड़ाई नहीं जीत जाएंगे हम।
देखिए, ram mandir का निर्माण यह हमारे लिए भव्य भारत के राष्ट्र मंदिर के निर्माण का एक अभियान भी है, एक नए युग का शुभारंभ भी है। और ये भव्य मंदिर निर्माण का जो शुभारंभ है, यह मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम की यश और कीर्ति के अनुसार भारत की भी यश और कीर्ति को देश और दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का भी एक अभियान है। और इस अभियान को हम लोग उसी रूप में ले रहे हैं। कोरोना के खिलाफ भी लड़ाई देश के सबसे बड़ी आबादी के राज्य ने सबसे मजबूत तरीके से आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में लड़ी है। और हम लोग ram mandir के निर्माण के माध्यम से पर्यटन की ढेर सारी संभावनाओं को भी आगे बढ़ाने का कार्य करेंगे। आखिर प्रयागराज के दौरान आपने देखा होगा कि प्रयागराज कुंभ में रिकॉर्ड मात्रा में श्रद्धालुजन आए। उत्तर प्रदेश की इकोनॉमी पर उसका लगभग एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए का टर्नओवर पूरे कुंभ के आयोजन के दौरान हुआ। एक बड़ा वो पड़ता है इसका वहाँ की रोजगार पर, व्यवसाय पर और हर एक कार्य पर इसका व्यापक असर पड़ता है। यही स्थिति हम लोगों ने इन चीज़ों के साथ भी जोड़ी है। ayodhya में आस्था का भी सम्मान होगा, अर्थव्यवस्था को भी मजबूती इसके माध्यम से हम लोग देने जा रहे हैं।
तो आपको लगता है ayodhya भी एक ड्राइविंग फोर्स हो सकती है अर्थव्यवस्था के लिए?
देखिए, बहुत बड़ी फोर्स है, ये हमारी बहुत बड़ी ताकत है। इस ताकत को अभी तक पहचाना ही नहीं गया है। इस ताकत को अगर पहचानने का प्रयास किया गया होता तो संभवतः उत्तर प्रदेश में हम लोगों ने संकीर्णता की दृष्टि से ayodhya, Mathura-Kashi या उन तीर्थ स्थलों को नहीं देखा होता जिन तीर्थ स्थलों में व्यापक संभावनाएं थी। आस्था का सम्मान का भी था, अर्थव्यवस्था को संबल प्रदान करने की व्यापक संभावनाएं थी।
Mathura-Kashi का नाम चूंकि आपने ले लिया, इसीलिए मैं जानना चाहती हूँ कि जो जन भावनाओं की बात होती है, उसमें क्या आपके हिसाब से ये भी शामिल होंगी?
देखिए, हम तो काशी का भी विकास कर रहे हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री छः वर्षों से काशी के विकास को जिन नई ऊंचाइयों तक पहुंचाए हैं वो सबके सामने है। मथुरा में हम लोगों ने मथुरा का मथुरा वृंदावन तीर्थ क्षेत्र विकास, ब्रज क्षेत्र विकास परिषद के नाम पर पहले ही वहाँ के विकास के कार्यक्रमों को आगे बढ़ाना प्रारंभ कर दिया है। बहुत बेहतरीन तरीके से कार्यक्रम चल रहे हैं। और आप मानिए, हमने अगर दीपावली को ayodhya के साथ जोड़ा है तो हमने रंगोत्सव को, होली को मथुरा वृंदावन के साथ भी जोड़ा है। हम लोगों ने दीप दीपावली को काशी के साथ भी जोड़ा है। हम लोगों ने कुंभ को प्रयागराज के साथ जोड़ा है। ऐसे ही अलग-अलग कार्यक्रमों को अलग-अलग उसके साथ जोड़ करके उत्तर प्रदेश की उन व्यापक संभावनाओं को आगे बढ़ा रहे हैं।
ayodhya में bhumi pujan को अपनी सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक मानेंगे?
देखिए, आदरणीय प्रधानमंत्री जी को इसका श्रेय जाता है और मैं उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने यह अवसर हम सबको दिया, देशवासियों को दिया। हम आभारी आभारी हैं आदरणीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का। वे आज इस कार्यक्रम में सहभागी नहीं बन पाए और मैं मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम से उनके शीघ्र आरोग्यता की कामना करता हूं। उनका मार्गदर्शन जिस रूप में मिला इस पूरे कार्यक्रम में, यानी जिस तन्मयता के साथ जुड़ करके उन्होंने इस अभियान को आगे बढ़ाया, आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में सचमुच मैं उनके प्रति भी आभार व्यक्त करता हूं। आज की तिथि हमारे लिए और भी महत्वपूर्ण इसलिए है कि आज मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के भव्य मंदिर के निर्माण के कार्य का शुभारंभ तो होता ही है, एक शुभ तिथि तो है ही। 500 वर्षों की बहुप्रतीक्षित तिथि को आज प्रधानमंत्री जी ने अपनी उपस्थिति से गौरवान्वित किया ही है, लेकिन साथ साथ आज एक और महत्वपूर्ण तिथि है कि आज ही के दिन 70 वर्षों के कश्मीर के कलंक धारा 370 को समाप्त किया गया था। इसके लिए भी भारत के संविधान के प्रति अपने संवैधानिक दायित्वों का निर्वहन करते हुए कश्मीर से धारा 370 को समाप्त करके आतंकवाद की जड़ को सदैव के लिए समाप्त करने का जो कदम विगत वर्ष आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में आदरणीय गृह मंत्री जी ने उठाया, इसके प्रति भी मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ।
इसलिए कांग्रेस के नेता कहते हैं कि मुहूर्त आप लोगों ने नहीं निकलवाया, प्रधानमंत्री के हिसाब से आज की डेट को तय किया।
ये मुहूर्त है, हमने जो भी किया देश के सभी विद्वानों से, जो भी आज आपको मालूम है जिस समय प्रधानमंत्री जी ने शिला प्रतिष्ठा को स्थापित किया, वो अभिजीत मुहूर्त है। ये वो मुहूर्त है जब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम जिस मुहूर्त में स्वयं पैदा हुए थे। अब जिन लोगों को इन चीज़ों की जानकारी न हो, मुझे लगता है वे लोग इस प्रकार की बातें करेंगे ही, लेकिन राम के काज में जब भी कार्य शुभारंभ हो जाए वही शुभ मुहूर्त है। और देश के सभी विद्वानों ने जो शुभ मुहूर्त निकाला था उसके अनुसार श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र विकास न्यास ने इस कार्यक्रम को और इस शुभ मुहूर्त को, इस तिथि को आज के लिए तैयार किया था।
आमंत्रण भेजा था। प्रधानमंत्री जी भी और हम सब भी उन्हीं उन्हीं के आमंत्रण पर यहाँ पर आए। हाँ, इतना ज़रूर था कि हम लोग इस कार्यक्रम में बाहर की आदरणीय प्रधानमंत्री जी का आगमन हो रहा है, हमारे लिए गौरवशाली क्षण था, तो अन्य व्यवस्थाओं और सुरक्षा आदि की व्यवस्था हमें देखनी थी, तो हम लोगों ने उसमें सहभागी बनकर के अपना योगदान दिया।
कभी-कभी लगता है कि उत्तर प्रदेश में एक साथ इतनी सारी चीजें होती हैं, एक संत का मन जब अपने आराध्य के सामने रहता है तो आपको उस समय हमने उस भावुक पल में भी, भी देखा है, लेकिन yogi adityanath एक कड़क एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर, जिनके साथ उनकी पुलिस के एनकाउंटर्स पर भी उतने सारे सवाल उठ जाते हैं योगी जी, जब वो सबसे फेमस एनकाउंटर यहाँ पर हुआ, उसको लेकर जांच की मांग हर जगह उठने लगी।
तो ये तो मांग हमेशा ही उठती है, ये उठेगी भी। देखिए, हमारी प्रतिबद्धता प्रदेश की 24 करोड़ जनता को सुरक्षा देना है और 24 करोड़ जनता की सुरक्षा ये हमारा दायित्व है, हमारा कर्तव्य है, हमारा धर्म है। हमारा धर्म हमें हमेशा हमें हमारे कर्तव्यों का एहसास कराता है। मुझे लगता है कि राक्षसी प्रवृत्ति का नाश होना ही चाहिए और सत प्रवृत्तियों का उत्थान होना ही चाहिए। सज्जनों के लिए के उत्थान के लिए और दुष्टों के दलन के लिए राजसत्ता को हमेशा तैयार रहना चाहिए।
विकास दुबे का एनकाउंटर पूरी तरीके से क्लीन था, सही था आपके हिसाब से?
देखिए, उसकी जांच चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने उसके लिए एक न्यायिक आयोग गठित किया है, हमने भी एक एसआईटी गठित की है और जो भी रिजल्ट सामने आएंगे सब दूध का दूध पानी का पानी सबके सामने आएगा।
तो यूपी में बढ़ते क्राइम को लेकर आपको बहुत लोग,
कोई अपराध यूपी में न्यूनतम अपराध हैं। हाँ, भाई भाई के विवाद में दोस्त दोस्त की हत्या कर ले, ये एक चैलेंज जरूर है। ये पारिवारिक और किस प्रकार के संस्कार दिए जा रहे हैं इस ओर ध्यान आकर्षित जरूर करता है। लेकिन सामान्यतः अपराध उत्तर प्रदेश में पिछले तीन वर्षों में न्यूनतम स्थिति में आए हैं। लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बेहतर स्थिति में है और आगे भी बेहतर स्थिति में रहेगी।
कितना प्रतिशत आपको लगता है कि आपने जो सोचा था मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठते हुए काम, वो आपने कर लिया है अभी तक?
हम शत प्रतिशत शत प्रतिशत सफल हैं। हाँ, शत प्रतिशत सफल हैं।
तो अब आगे का लक्ष्य क्या हो जाता है?
आगे का लक्ष्य उसको और अच्छा करना है, और अच्छा करना है और अच्छा करने के लिए अब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कैसे हम कर सकते हैं, इसके लिए हम लोगों ने जैसे हर रेंज स्तर पर हमारी फॉरेंसिक लैब स्थापित हो रही हैं, हम उत्तर प्रदेश में एक पुलिस एंड फॉरेंसिक यूनिवर्सिटी स्थापित करने जा रहे हैं। ये सभी हम टेक्नोलॉजी के साथ अपनी फोर्स के साथ जोड़ करके उसके आधुनिकीकरण की प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिए हैं, जिससे हर प्रकार के अपराध को न्यूनतम स्तर पर ला सकें।
एक अंतिम प्रश्न योगी जी, आपके जो विरोधी हैं वो ये कह रहे हैं कि आपने तो सभी धर्मों के लोगों को बुलाया और सब आए, लेकिन अगर कल की तारीख में यहाँ पर masjid के लिए निर्माण शुरू होगा तो वो कह रहे हैं कि यही योगी जी नहीं जाएंगे वहां।
मेरा काम जो है मैं वो काम करूँगा और मैं अपने कार्य को कर्तव्य मान करके, अपना धर्म मान करके हमेशा चलता हूँ। मैं जानता हूँ मुझे कोई बुलाएगा नहीं, इसलिए मैं जाऊँगा भी नहीं।
योगी जी बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत शुभकामनाएं आज के दिन के लिए आप।
धन्यवाद जी, बधाई आपको, बहुत बहुत धन्यवाद।